नमस्कार, मैं हूं संदीप बिश्नोई। आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज, जिसमें सभी साथियों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और मैं लेके आपके लिए आज केंचुए खाद पे संपूर्ण जानकारी का एक वीडियो। लॉकडाउन लगा था, देश में सभी बेरोजगार हो गए थे। कुछ ऐसे युवा साथी थे जिन्होंने लॉकडाउन का बेनिफिट उठाया, फ़ायदा उठाया और आज वो अच्छी इनकम ले रहे हैं। तो उन्हीं में सर हमारे साथ हैं जो आर्मी में पढ़ाते थे, पहले कोचिंग चलाते थे, लॉकडाउन में वो बंद हो गया और इन्होंने साइड बिजनेस स्टार्ट कर लिया। खेतों में किसान को रोक नहीं थी लॉकडाउन में, किसान खेत आ जा सकता था, तो सभी को रुझान खेतों की ओर बढ़ा, सर का भी रुझान खेतों की ओर बढ़ा, नेचुरल वातावरण, शुद्ध हवा और अच्छा बिजनेस। तो सर आपको माइंड में कैसे आया कि लॉकडाउन में आपने ये काम स्टार्ट किया है?
हाँ जी, नमस्कार पहले तो सभी को। और लॉकडाउन में जैसे आपने कहा कि सब कुछ ही बंद हो गया था, मेरा तो था भी कोचिंग का, जो कि अभी तक मेरे ख्याल से खुला नहीं है, कई शहरों में तो अभी भी नहीं खुला है, और मेरा सारा धंधा ही उसके ऊपर था।
हम्म हम्म हाँ, ठीक है
तो एक महीना दो महीना तो निकल गए भी, आज पंद्रह दिन बाद खुलेगा या तीस दिन बाद खुलेगा। तो जब ज़्यादा ही टाइम बीतने लगा तो एक नए आय के स्रोत की तरफ रुझान हुआ। तो बहुत वीडियो यूट्यूब सर्च मारे, पता किया, तो ये एक ऐसा बिजनेस दिखा जिसमें इन्वेस्टमेंट भी कम थी, मेहनत भी बाकियों की अपेक्षा कम है, और हाँ जगह भी कम चाहिए और इनकम भी ज़्यादा है।
ठीक है, और क्षेत्रफल भी, जगह भी कम चाहिए। ठीक है
तो जब ये सारी चीज़ें देखी और फिर हमने इस पर आ, मतलब शुरुआत की कि इसकी तरफ इसका पता लगाने का भी कहाँ कहाँ से हमने यूट्यूब देखे, एक दो फार्म आसपास जाके देख के स्टडी की इसके बारे में, और ये सबसे बढ़िया बिजनेस लगा।
ठीक है।
और आज सही में छः महीने हो गए मुझे चलाते हुए और बिल्कुल मेरा पैसा वसूल हुआ है इसमें। और बिल्कुल मैं आप सबको भी अगर किसी को राय दूंगा तो इसी के लिए दूंगा कि अगर कोई नया कोई नई सोच के साथ कुछ करना चाहता है तो आप इस पे इन्वेस्टमेंट ज़रूर कीजिए।
तो आपने शुरुआत में कितने रुपए इसमें खर्च किए थे?
हाँ जी, इसमें आप जान के हैरान होंगे, अब लोगों को तो दस दस पंद्रह पंद्रह, अगर आप एक दुकान भी लगाते हो तो कम से कम पाँच सात लाख रुपए चाहिए होते हैं, लेकिन मेरा ऐसा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं था।
बिल्कुल जायज़ बात है।
मेरा लगभग डेढ़ से दो लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है, वो भी आप छः महीने के अंदर कवर कर लेते हो आराम से।
ठीक है। तो आपने शुरुआत में जो डेढ़ से दो लाख रुपए लगाए, वो कब लगाए, कैसे लगाए, एक नए किसान को कैसे लगाना चाहिए?
हाँ जी हाँ जी, वो डेढ़ से दो लाख एक ही चीज़ पे नहीं लगते। इसके अंदर आपका सबसे मेन चीज़ होता है इसको बनाने, खाद को बनाने के लिए जो केचुआ इस्तेमाल होता है। ये एक बहुत अच्छी वैरायटी का है, एस्टिना फैटिडा नाम से ये वैरायटी चलती है, जिसको आप कभी टाइगर वॉर्म या रेड वॉर्म भी कहते हो।
ठीक है ठीक है।
तो यही एक है जो कि गोबर को खा के सबसे उच्च क्वालिटी की खाद देता है।
ठीक है।
तो इस पर एक थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट होती है, इसके आपको जानकारी लेनी पड़ती है कि आपके क्षेत्र में कहाँ मिलता है।
ठीक है।
अब जैसे अब आपको किसी को चाहिए होगा तो आप मेरे पास भेज सकते हो, क्योंकि अब मैं मैंने इसका प्रोडक्शन कर लिया है।
ठीक है।
तो क्योंकि इसमें जो अपन कमाई करते हैं वो हर टाइप की होती है, केचुए की भी है, खाद की भी है और वर्मी वॉश की भी है।
ठीक है।
तो शुरुआत में मैंने थोड़े केचुए ख़रीदे, कुछ मार्केट घर देखने पड़ेंगे जहाँ से आपको गोबर मिल जाए। वो अमूमन सबके घर, कई जिनके घरों में दो चार पशु होते हैं, आप उनसे टाई अप कर लीजिए।
ठीक है।
नहीं आपके क्षेत्र में गौशालाएँ होती होती हैं, आप वहाँ से ला सकते हो।
बाकी जिसके घर में पशु हैं उसको तो दिक्कत ही नहीं है, वो अपना अगर काम करना स्टार्ट करे तो उसके पास तो ताज़ा गोबर भी है।
हम्म हाँ बिल्कुल, अगर आप इस काम को बढ़ाते हो, चार पशु या छः पशु आपने घर पे ही रख रखे हैं, तो आपको गोबर की तरफ से भी झंझट ख़त्म है आपकी फिर।
हाँ, और उससे दो अपने को अच्छा दूध भी मिलेगा, बच्चे भी अच्छा दूध लेंगे।
हाँ बिल्कुल, हाँ।
तो अपने चलते हैं फार्म की आगे और बढ़ते हुए आप इसकी फार्म की विशेषता भी बताएं कि अपने को इसका क्या बेनिफिट रहेगा और किस किस टाइप से अपने को बेनिफिट रहेंगे। जैसे आपने इसमें तीन बेनिफिट बताए हैं, पहला अपना केंचुआ खाद बिकेगी, दूसरा अपने केंचुआ खाद से जो गोबर की खाद तैयार हो रही है वो गोबर की खाद बिकेगी, और तीसरा आपने जो बताया
हम्म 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 इसका vermi wash, Vermi wash
vermi wash. तो तीनों अगर अपने बेच के आपने कहा कि छः महीने में लागत पूरी होके अपने को कुछ पैसे बचेंगे,
हाँ इनमें इनका आ जाती है और उसके बाद आपको प्लस ही आएगा,
प्लस ही है, यानी कि छः महीने में खर्चा पूरा हो गया, उसके बाद अपने लाइफ टाइम काम करेंगे तो इनकम ही इनकम रहेगी।
काम करेंगे, इनकम ही इनकम है।
तो सालाना अपने मतलब लाख डेढ़ लाख दो लाख रुपए लगा के काम करें तो आने वाले एक साल बाद अपने को कितने रुपए इनकम हो सकती है?
ये आप मान के चलो आने वाले दो से तीन साल में, जैसे मैंने बीस बेड से शुरुआत की है, मेरा टारगेट, पहला टारगेट ये होता है कि आप दो साल के अंदर अंदर अपना सौ बेड का टारगेट पूरा करो।
ठीक है, ठीक है,
जिस दिन आपका सौ बेड का टारगेट पूरा हो गया, सालाना आपको दस से बारह लाख रुपए ये देना शुरू कर देगा, और सही तरीके से, ठीक है।
ठीक है।
और इसको आप और जितना मर्जी बढ़ा सकते हो, सौ के दो सौ बेड करते हो, तीन सौ करते हो, वो आपके ऊपर होता है।
कितने टाइम बाद ये डबल हो सकते हैं?
केचुए जो बनते हैं, इनका जो अंडों में से निकलने का पीरियड है वो इक्कीस दिन का होता है,
ठीक है। बच्चे का जो निकलने का अंडे में से टाइमिंग है वो इक्कीस दिन का है।
इक्कीस दिन का है। हम्म हम्म
तो ये कब मतलब ज़्यादा बढ़ते हैं और कब ये खाद ज़्यादा तैयार करते हैं?
ये देखो, आप ये मानो कि वैसे तो इनका पीरियड माना जाता है कि ये बारह महीने में से दस महीने बढ़ते हैं, अंडे देते हैं, और दो महीने जो बारिश के होते हैं, ठीक है, ये मेनली सिर्फ दो महीने साल में से जो काम नहीं करते वही टाइम होता है, लगभग जुलाई अगस्त का।
ठीक है, ठीक है, हम्म, ठीक है,
उसके बाद ये दस महीने बढ़ने का ही काम करते हैं।
ठीक है,
लेकिन सबसे ज़्यादा बढ़ने का काम होता है सितंबर से फरवरी का।
ठीक है,
उस समय ये बेइंतहा, मतलब आप ये ढाई से तीन गुना हो जाते हैं।
ठीक है,
और गर्मियों में ये थोड़ा कम रेट पे बढ़ते हैं, बढ़ते ज़रूर हैं, कम रेट पे बढ़ते हैं, तब ये खाद ज़्यादा बनाते हैं।
ठीक है।
भी इसमें आप यही मानो कि ये एक काम कर रहे होते हैं, या तो ये खाद बना रहे होते हैं या खुद बढ़ रहे होते हैं, आपको दोनों तरफ प्लस है,
मतलब वैसे तो तीनों चीज़ प्लस हो रही है, पर गर्मियों में केंचुआ खाद ज़्यादा तैयार करेगा और सर्दियों में केंचुआ खुद ज़्यादा तैयार होगा।
प्लस हो रही है और खुद ज़्यादा तैयार होता है।
तो और जो अपने पानी की बात करते हैं, जो आपने इसका बताया, वो वो किस टाइप से तैयार होगा?
हम्म ये जो पानी है, ये जब केचुआ इसके अंदर काम करता है और हम पानी छिड़कते हैं तो गोबर के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो उस पानी के साथ बह के इकट्ठे हो जाते हैं, और वो सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो जितने भी हैं वो उन सबको हमने वहाँ पे एक टैंकी लगा रखी है जो अभी आपको दिखाएंगे, और उसमें ये सारा पानी इकट्ठा होता है।
हम्म हम्म, ठीक है,
और इसको आप घरों में स्प्रे के रूप में यूज़ कर सकते हो।
ठीक है।
अगर आपने घर में कोई पौधे लगा रखे हैं, खेतों में अगर कीड़े मकोड़े वगैरह मक्खी मच्छर अगर लगते हैं या कोई कीटाणु लगते हैं किसी फसल पे, तो उसके स्प्रे का इसका मतलब एज ए कीटनाशक ये काम आता है।
हम्म हम्म मतलब आपने ये टैंक तैयार कर रखा है।
ये टैंक तैयार कर रखा है।
ये टैंक आपने कितने लीटर का तैयार किया है?
ये टैंक है पाँच सौ लीटर का, ये पाँच सौ लीटर का है।
ठीक है।
वहाँ से पानी आता है अभी आप जो इसके अंदर इकट्ठा होता है। और ये जो वर्मी वॉश है, ये वर्मी वॉश है बिल्कुल आप देख सकते हो।
हम्म
और ये भी आपका मतलब होल सेल में लगभग तीस रुपये लीटर और रिटेल में पचास रुपये लीटर तक बिक जाता है।
इसकी डिमांड कितनी है?
बहुत डिमांड है जी इसकी, मतलब आपको पूरा ही नहीं होता ये तो आपका, क्योंकि ये बहुत लिमिटेड अमाउंट में ही बनता है।
ठीक है।
ऐसा तो है नहीं कि ये लगातार बनता रहे, क्योंकि ये एक बार पानी बन गया, हम तो इसको क्या करते हैं दोबारा बेड पे डालते हैं, फिर दूसरी बार और तीसरी बार की लेयर का पानी होता है।
ठीक है।
तो इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे तत्व होते हैं। ये खाद से भी तीन गुना ज़्यादा असरदार होता है
तो ये मतलब आपका कहने का है कि खाद से तीन गुना ज़्यादा पावरफुल है खेतों के लिए।
हम्म खेतों के लिए।
तो ये आपने यहाँ एकत्रित करने के क्या सिस्टम क्या है आपका, कौन सी पाइप के माध्यम से?
इसका सिस्टम आपने देखा होगा, ये पाइप लगी हुई है, ये सारी पाइप अंडरग्राउंड इन बेडों से होती हुई जा रही है।
ठीक है।
हर बेड ढलान पे बना हुआ है जी। जब मैं आपको नया बेड बनता हुआ भी दिखा दूंगा, उसमें जब पहला बेड जब अपन बनता है तो बेड बनते समय ये ध्यान दिया जाता है कि इसको एक ढलान देनी है।
ठीक है। ठीक है।
इस ढलान से क्या है कि जो भी पानी है वो रिस के एक जगह इकट्ठा होगा और वहाँ से ये पाइप के थ्रू होता हुआ इसके अंदर आ जाता है।
ठीक है। तो जिस दिन बरसात होगी उस दिन तो ये ओवरफ्लो हो जाएगा।
नहीं जी, बरसात का ध्यान रखा जाता है पूरा की पूरा, इसके अंदर पानी इकट्ठा नहीं होने दिया जाता। ज़्यादा से ज़्यादा उस दिन इनके छेद बंद करवा दिए जाते हैं ताकि एक्स्ट्रा पानी इसमें ना जाए, सिर्फ ये गोबर वाला पानी ही इसके अंदर जाता है।
ठीक है। ठीक है। तो आ, जो नए प्लांट अपने तैयार करेंगे वो अपने को किस तरह से तैयार करने होंगे, उनमें अपने को किस तरह की सावधानियां रखनी पड़ेंगी?
नए वाले के अंदर क्या है, आपको बनाते समय बस एक ढाल का ध्यान रखना है कि जब आप लगा दोगे, कोई कैसी भी ज़मीन हो नीचे से, आपको उसके ऊपर तिरपाल बिछा देनी है।
हम्म ठीक है।
ये नॉर्मल तिरपाल दो सौ रुपये की पर बेड आपको लग जाती है, ज़्यादा खर्चा नहीं है उसका।
ठीक है।
और इसकी एक ढलान दे देनी है, ढलान।
ठीक है। ठीक है।
और आप कोशिश ये कीजिए बेड बनाते समय उसके दो पार्ट बनाइए, हाँ एक इस तरफ।
मतलब एक पार्ट इस तरफ और एक पार्ट इस तरफ।
इसका ये इसका भी कारण होता है, इसका कारण है कि जैसे आप एक बेड पे खाद लगा देते हो और वो तैयार हो गई तो इसको पलटी मार के दूसरी तरफ करना है, तो यहाँ से आसान हो जाता है।
हम्म ठीक है। ठीक है। ठीक है।
और एक लेयर से एक तरफ पलटी मारते समय आपको आसानी होती है, डबल वर्क नहीं होता उसमें आपका।
ठीक है।
ये थोड़ी सी सोच होती है उस समय बनाते समय
मतलब व्यवस्थित तरीके से बनाएंगे तो आगे अपने को लेबर की जरूरत कम पड़ेगी, कम पड़ती है।
कि तो, तो हाँ आगे थोड़ी सहूलियत है, लेबर, हाँ लेबर कम पड़ती है थोड़ी सी, और तो क्या है।
तो ये कितने बाई कितने का साइज में अमूमन अपने को बनाना चाहिए?
अमूमन स्टैंडर्ड साइज होता है चार बाय पच्चीस का, और लगभग इसमें पच्चीस क्विंटल आपका गोबर डल जाता है, और पच्चीस क्विंटल गोबर और उसके ऊपर पच्चीस किलो केचुए।
ठीक है। ठीक है।
तो अपने जो ये स्टैंडर्ड का जो साइज आपने बताया है, चार फीट चौड़ा पच्चीस फीट लंबा, इसमें पच्चीस क्विंटल गोबर की खाद और पच्चीस किलो केंचुआ डालना है।
हम्म हम्म केचुआ डलता है।
कितने दिन बाद अपने उस गोबर की खाद में से तैयार हुई अपने को खाद मिलेगी और केंचुआ डबल हो जाएगा?
हम्म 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 आप इसका प्रोसेस चलता है पैंतालीस से साठ दिन के बीच में।
ठीक है,
पैंतालीस दिन के बाद आप उसकी एक लेयर उतार लो, ऊपर की ऊपर ऊपर की लेयर इकट्ठी कर सकते हो।
ठीक है, ठीक ठीक है,
फिर दो तीन दिन चार दिन के बाद फिर दूसरी लेयर, इस तरह से ये साठ सत्तर दिन के अंदर अंदर आपकी खाद उठा ली जाती है।
ठीक है।
ये इस प्रोसेस है।
तो इसमें जो गोबर है वो अपने को कच्चा डालना है, सूखा डालना है, गीला डालना है, किस टाइप का डालना है?
हम्म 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 ये गोबर का ध्यान रखना पड़ेगा आपको। जो गोबर आता है उसमें बहुत गर्मी होती है और बदबू होती है।
ठीक है, ठीक है,
सबसे पहले विशेषकर ये ध्यान रखना पड़ेगा कि गोबर जब आपका आ जाए तो उसको ठंडा करना है बिल्कुल।
ठीक है,
दस दिन लगते हैं उसको पानी डाल डाल के उसमें काट मार मार के उसको बिल्कुल ठंडा करो और जाके उसकी बदबू चली जाए।
ठीक है,
गर्माइश में ये केचुए मर जाएंगे।
ठीक है,
इनको सिर्फ एक गर्मी से एलर्जी है और कुछ नहीं है। तो आपको बिल्कुल ठंडा गोबर डालना है, उसके अलावा इसकी कोई परहेज़ नहीं है इनका, जैसे हैं वैसे चलेंगे।
ठीक है। तो ये जो आपने भी चाहे इसके ईंटों की बना के इस पर पोलोथीन सीट बिछाओगे, उसमें फिर गोबर डालोगे, गोबर डालने के बाद आप इसमें केंचुआ डालोगे।
हम्म हम्म
केंचुआ डालने के बाद अपने जैसे कि ये आपके जो बेड हैं ये तैयार हो चुके हैं,
हाँ, ये तैयार है, इनमें खाद तैयार है, सब कुछ तैयार है।
इसमें से अपने इसको अलग कैसे करेंगे, निकालेंगे कैसे और किस टाइप से, किस विधि से मतलब अपने को पता चलेगा कि ये तैयार हो चुके हैं?
हाँ हाँ हाँ, ये देखिए, जैसे यहाँ पे ये पूरी तैयार रखा है ये वाली खाद, तो तो हम इसकी ढेरी बना लेते हैं ऊपर ऊपर से इस तरह से इकट्ठी करके इसकी एक ढेरी इकट्ठी कर देते हैं।
हम्म यानी कि ऊपर का पच्चीस प्रतिशत जो मटेरियल है उसको आप इकट्ठा करके उसी के ऊपर रख लेंगे एक बार।
हाँ, इसी के ऊपर रख लेते हैं और इसको छोड़ देते हैं, एक दिन के लिए छोड़ दो आप बस।
कितने टाइम तक? ठीक है,
इसमें एक ही यही कारण है कि इसके अंदर अगर कोई केचुआ रह गया होगा तो वो नीचे चला जाता है, केचुआ रोशनी में आते ही नीचे भाग जाता है।
ठीक है,
तो बस यही कारण है ताकि इसमें कोई केचुआ ना हमारे इसमें खाद में चला जाए।
ठीक है, ठीक है।
केचुए को भी बचाना ज़रूरी है। जैसे ये इस तरह से आ गया, ऊपर आ गया है, तो ये अपने आप नीचे चला जाएगा थोड़ी देर में।
तो एक दिन,
और उसके बाद अगले दिन इसको उठा के आगे अगली जगह अपन शिफ्ट कर लेते हैं और वहाँ से इसको छानने की प्रोसेस शुरू होती है।
ठीक है। तो आपने कहा कि एक बार इसमें से कर लेंगे, तो कितनी बार इस तरह से अपने उसको बेड में से ये हटाना पड़ेगा?
हाँ जी, ये आप ये ध्यान रखना होता है, लगभग चार से पाँच लेयर्स होती हैं ये, लगभग चार लेयर तो निकली जाती हैं इस तरह से।
ठीक है, ठीक है।
और फिर बिल्कुल नीचे जो बच जाती है उसमें केचुआ होता है। फिर इस खाद को विद केचुआ आप नए बेड पे शिफ्ट कर दो।
अभी इसमें केंचुए अंडे हैं।
हाँ बिल्कुल हैं जी, केचुआ अंडे बहुत हैं इसमें, अभी आपको दिखाता हूँ, रुकिए करना। ये देखिए,
केंचुए की केंचुए की कितनी वैरायटी आती है?
ये अंडे हैं केचुए के। केचुए की बहुत वैरायटियाँ आती हैं, लेकिन कोई मिट्टी वाला केचुआ होता है, कोई कुछ है। जो सबसे उच्च क्वालिटी होती है वो यही है, एस्टिना फैटिडा, लाल केचुआ, रेड वॉर्म या टाइगर वॉर्म, यही सबसे उच्च क्वालिटी होती है जो गोबर को, और ये भी सबसे अच्छा काम गोबर में करता है। हालांकि आपने देखा होगा या सुना होगा कि सब्जी जो घरों में बचती है उसको बाल्टी में इकट्ठा करो, उसमें केचुए डाल दो। बिल्कुल सही सुना है, वो भी खाद बनती है आपकी, लेकिन सबसे उच्च क्वालिटी की खाद हमारी सिर्फ गोबर की होती है, क्योंकि गोबर में जितने ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो किसी के अंदर नहीं होते पाए जाते। तो इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ गोबर इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके अलावा कोई वेस्टेज या कुछ नहीं करते। दूसरी चीज़, गोबर से जो खाद बनती है वो सबसे जल्दी बनती है, लगभग साठ दिन से पैंसठ दिन में, और बाकी सबसे जो बनती है वो लगभग इससे ज़्यादा टाइम पीरियड लेती है और उतनी क्वालिटी भी अच्छी नहीं होती उसकी।
अपने को इसमें मतलब एक नया फार्मर या कोई भी व्यक्ति नया काम करना चाहे तो उससे कितने रुपए मार्जिन हो सकता है और मतलब उसके साल के कौन से महीने में वो अगर स्टार्ट करे तो उसको बेनिफिट होगा?
इसका सबसे अच्छा टाइम है इसको स्टार्ट करने का मेरे हिसाब से सितंबर के टाइम, क्योंकि अगर ये गर्मियों में आपने शुरू कर दिया, गर्मियों में सबसे ज़्यादा एलर्जी होती है इन केचुओं को, और वहाँ उसमें आपको प्रिकॉशंस बहुत ज़्यादा लेने पड़ेंगे बचाते समय, इनको एटमॉस्फेयर में एडजस्ट होने में टाइम लगता है।
ठीक है, ठीक है।
तो सबसे बढ़िया टाइम होता है सितंबर का, जब मौसम ज़्यादा गर्मी नहीं होती, मौसम चेंज हो रहा होता है, वो इनके लिए सबसे अनुकूल है और उनका ब्रीडिंग टाइम होता है। तो उस समय ये सबसे बेटर होता है कि उस समय अपना प्लांट लगा हुआ
तो उस समय अपने ये प्लांट लगा के अपने स्टार्ट कर सकते हैं।
स्टार्ट कर सकते हो।
तो ऊपर जो आपने ये लगा रखा है, इस ये किस लिए लगा रखा है आपने? सर्दी से बचाने के लिए, गर्मी से?
ये सर्दी वैसे तो होता है जी गर्मी से बचाने के लिए, सर्दियों में तो ये नॉर्मली पराली भी ढक दो तो ये तो भी चल जाता है, लेकिन फिर भी हमने ये प्रोटेक्शन के लिए लगा रखा है कि आजकल अपने एरिया में सूखी ठंड ज़्यादा पड़ती है, भी किसी भी टाइप से केचुए को नुकसान ना हो तो इसलिए लगा दिया जाता है।
ठीक है, ठीक है, हाँ। तो गर्मियों में इसे हटाना पड़ेगा या लगाना पड़ेगा?
नहीं नहीं, गर्मियों में तो ये मस्त, गर्मियों में तो आपको लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि गर्मी तो ये सहते ही नहीं है बिल्कुल।
कहते नहीं।
हाँ।
तो अभी जैसे आपने बताया कि आप पानी बेच लेते हो, केंचुआ खाद बेच लेते हो और गोबर की जो इससे खाद तैयार होती है वो बेच लेते हो, तो बेचने में कभी कोई प्रॉब्लम आती है या डिमांड ज़्यादा है?
हम्म हम्म हाँ जी। नहीं नहीं सर, नहीं नहीं, बिल्कुल डिमांड बहुत ज़्यादा है इसकी।
हम्म,
आप तो यहाँ पे आपके पास स, मतलब खाद होनी चाहिए जितनी चाहे, क्योंकि एक किसान अगर आप मानते हो एक बीघे में ये पाँच क्विंटल तक डलती है, पाँच से आठ क्विंटल।
ठीक है, ठीक है, ठीक,
अगर कोई किसान अपने खेत में डालना चाहता है और उसके बाद दस बीघे हैं तो पचास से साठ क्विंटल तो नॉर्मली आपकी एक किसान को चाहिए होती है।
हम्म, हाँ,
और इससे जो पैदावार होती है उसकी, और उसकी फसल आपने भी देखा होगा, गेहूं जो है वो ऑर्गेनिक गेहूं लगभग डबल रेट बिकता है।
हम्म हम्म हम्म,
तो ये आपका पूरा पैसा वसूल करवाती है खाद। खाद की कोई ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं होती उसके, उससे ज़्यादा तो वो डी ए पी और यूरिया लगा के खर्चा कर देता है।
बिल्कुल, हम्म।
और ए, उसके अलावा जो खा जो अपने को गेहूं मिलता है वो भी अपने को केमिकल्स वाला मिलता है। तो एक तो प्योर अगर आप इस खाद को यूज़ करते हो तो एक तो ऑर्गेनिक खेती, एक सस्ता पड़ती है उसको, ये किसान समझता नहीं।
तो आपने जैसे कि बताया कि भाई बेचने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पास ऑर्डर ज़्यादा है, मटेरियल कम तैयार हो पाता है, क्योंकि तैयार होने में आपने बताया कि साठ पैंसठ दिन का टाइमिंग लेता है, तो या तो बड़े लेवल पे काम हो, आपने अभी स्टार्टिंग किया है,
कहीं नहीं है। हाँ जी, हाँ जी, ये हाँ हाँ लग जाते हैं जी, लग जाते हैं। हाँ, बस यही है कि जैसे हमने स्टार्टिंग की है कि हमारे बीस थे, हमने शुरू किए, आज हमारे पास पैंतीस से चालीस बेड हो गए, साल भर में हमारा सौ का टारगेट है, तो उसके बाद इसमें और अच्छा बेनिफिट आना शुरू हो जाता है।
ठीक है, ठीक है, बेनिफिट शुरू हो, यानी कि सौ बेड अगर रहेंगे तो अपने अच्छी खाद भी बेच लेंगे, केंचुआ भी बिक जाएगा, और जो आपका जो लिक्विड जो आपने पानी बताया है इसका रिस्क है भी, वो भी अच्छा बिक जाएगा, तो अच्छी इनकम अपने को हो सकती है।
हाँ जी। हम्म हम्म वो भी बिक जाए, बिक जाता है, मिल जाते हैं।
तो ऑलमोस्ट अगर एक नया फार्मर स्टार्ट करना चाहे उसे, तो आपने बताया कि सितंबर के टाइम में कर लेना चाहिए, तो उसको कितने बेड लेके स्टार्ट करनी चाहिए?
हम्म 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 बीस मिनिमम मेरे हिसाब से बीस से ही शुरुआत करनी चाहिए, क्योंकि कम से कम बीस से शुरुआत करोगे आपको हौसला रहेगा, छः महीने बाद आपका लगभग बराबर हो जाएगा। अगर यही आप दो बेड से स्टार्ट करते हो तो साल सवा साल लग जाता है, इतने में आप हौसला ही तोड़ दोगे। तो लगभग बीस बेड से आप स्टार्ट करो और अच्छी आय का साधन इसको एज अ साधन के रूप में यूज़ करना चाहते हो।
अगर अपने मान के चलें कि एक एकड़ की बात करें, एक एकड़ में पूरे में अपने ये बेड लगा लेते हैं, इस तरह से सेटअप तैयार कर लेते हैं, तो सालाना आय क्या हो सकती है?
हाँ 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 तो कितने? हाँ हाँ, एक एकड़ का मतलब हो गया आपके कम से कम, ये जो मेरी जगह है आप ये मानो पैंतालीस पचास बेड की होती है, एक बीघे में आप मानो पचास एक बेड लग जाएंगे आपके।
ठीक है, ठीक है,
पचास बेड अगर आपके लग जाते हैं, एक बार आप पचास से शुरुआत करते हो, मैंने जैसे बीस से शुरुआत की है तो दो लाख की इन्वेस्टमेंट मानता हूँ, पचास है तो आप मान लो पाँच एक लाख की इन्वेस्टमेंट है आपकी, तो आपको साल के बाद आपके पैसे वसूल हो जाएंगे और प्लस लगभग इतने के ही आपके पास केचुए हो चुके होंगे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, यानी कि एक साल अपने छोड़ देते हैं
हाँ
और दूसरे साल की बात करें तो अपने दस लाख रुपए तक सालाना आय हो सकती है।
हाँ, सालाना आय हो सकती है,
यानी कि एक बीघे में अपने पचास दस लाख की सालाना आय बहुत ज़्यादा होती है।
बहुत ज़्यादा होती है।
तो किसान अपनी जो पारंपरिक विधियों से खेती कर रहा है, अगर उसमें से थोड़ी सी जगह निकाल के भी ये अपना काम कर ले तो उसे चीज़ें भी नहीं खरीदनी पड़ेंगी मार्केट से, ये खुद का मटेरियल भी तैयार हो जाएगा और एक अच्छा मार्जिन भी हो जाएगा।
ये सोच ऐसे ये काम करे तो बहुत अच्छा। हाँ, मार्जिन भी बन सकता है।
तो मैं मेरे साथियों से ये कहूँगा कि जो साथी खेती करते हैं वो ये ज़रूर प्रयोग में लें।
हम्म
आप बीस बेड से स्टार्ट नहीं कर पाते हैं तो आप चार बेड से स्टार्ट करें, ताकि आप अपने लिए तो कम से कम तैयार कर सकें, आप अपने परिवार को एक अच्छा भोजन उपलब्ध करवा सकें, आप अपने समाज को, आप अपने अड़ोसी पड़ोसी को अच्छा भोजन उपलब्ध करवाएंगे, अच्छी गेहूं वैरायटी वाली देंगे तो उनको आप पे विश्वास होगा, क्योंकि उन्होंने आपके सामने, आंखों के सामने होती हुई फसल को देखा है, तो आपको एक अच्छा रेट भी दे सकते हैं।
हम्म हम्म, कर, कर सकते हो, मिलेगा। हाँ जी।
हालांकि वर्तमान समय में ऑर्गेनिक खेतियों की तरफ किसानों का रुझान बढ़ा है, बट रेट नहीं मिलने के कारण किसान वापस हट रहे हैं, हाँ
हम्म वापस वही हट रहे हैं और वापस वही केमिकल वाली खेती में जा रहे हैं।
जा रहे हैं।
हाँ जी।
तो आप अपनी जो क्षेत्र में जो खेती कर रहे हो वो आप अपने क्षेत्र में ही बेचने की कोशिश करें, ताकि आप पे लोगों का विश्वास बने रहेगा और आपका पूरा मटेरियल बिकता रहेगा।
हम्म हम्म बिके बिकता रहेगा।
तो इसी के साथ मैं मेरी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। मिलेंगे जल्द एक नए वीडियो में, तब तक जय जवान जय किसान।
जय किसान।